हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबों का learning on tube पे। और आज हम लोग बायोलॉजी के कुछ नए प्रश्नों को जानेंगे। बायोलॉजी के क्वेश्चंस जो कि हम लोगों ने थोड़ा सा पीछे छोड़ दिया था, तो इसको आगे बढ़ा लेते हैं और बायोलॉजी में कुछ अन्य नए प्रश्नों को हम लोग जानेंगे। और दोस्तों, आप सबसे विनती है कि अगर वीडियो पसंद आती है तो अपना सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, लाइक कीजिए और साथ ही अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। तो चलिए स्क्रीन पे चलते हैं, देखते हैं क्वेश्चंस किस तरह से हैं।
तो वीडियो स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 401 से। विश्व का सबसे बड़ा जीव है। विश्व का सबसे बड़ा जीव अगर कहे तो वह होता है whale, sperm whale. Next question, question number 402। यहाँ पे हाथी भी है बड़ा जीव, लेकिन हाथी से भी बड़ी होती है व्हेल, इसलिए आंसर सी हो जाएगा स्पर्म व्हेल। नेक्स्ट क्वेश्चन 402, पृथ्वी पर सबसे बड़ा और सफलतम जीवों का वर्ग निम्नलिखित है। पृथ्वी पर सबसे बड़ा और सफलतम जीवों का वर्ग होता है आर्थ्रोपोडाज का, जो कि संधिपाद प्राणी हिंदी में कहलाते हैं। यह इन इन जीवों का वर्ग बहुत बड़ा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे तेज जीव है। सबसे तेज जीव है विश्व का चीता। तेज यहाँ पर फुर्ती से तात्पर्य है, तो फुर्ती के मामले में चीता सबसे ज्यादा तेज होता है, सबसे ज्यादा फुर्तीला जानवर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एड्स जीवाणु के लिए सबसे ज्यादा आजमाई गई दवा निम्नलिखित है। एड्स के लिए, एड्स विषाणु के लिए जो दवा सबसे ज्यादा यूज की जाती है वह होती है जीडोरुडिन। जीडोरुडिन यानी कि एजिडोथाइमिडीन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे, क्वेश्चन नंबर 405, वह स्तनी जो छेड़े जाने पर अपनी सुरक्षा के लिए एक तीखा स्राव निकालता है जिससे शिकार का चर्म अत्यधिक उत्तेजन पैदा कर देता है, वह है। वह स्तनी कौन सा है? तो वह स्तनी है स्कंक। आंसर हो जाएगा डी, स्कंक। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 406, डॉक्टर जेसी वेंटर का अग्रगामी और विशिष्ट कार्य जिसमें उन्होंने माइकोप्लाज्मा जेनिटेलियम के पूरे पाँच लाख अस्सी हजार सात आनुवंशिक अनुक्रम का पता निम्नलिखित स्थान पर लगाया था। तो यह स्थान था institute of genomic research, Gaithersburg, Maryland. चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 407, भारत का सबसे बड़ा वन्य जीव अभयारण्य निम्नलिखित है। भारत का सबसे बड़ा वन्य जीव अभयारण्य पेरियार वन्य जीव अभयारण्य है, जो कि केरल में है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा जलीय स्तन, स्तनी नहीं है? जलीय स्तनी व्हेल को जलीय स्तनी नहीं माना जाता है। आंसर हो जाएगा डी, व्हेल। नेक्स्ट है, हैजा का टीका लगवाने के कितने दिन बाद में तीर्थयात्रियों को कुंभ मेले में जाने देना चाहिए? आंसर हो जाएगा छह दिन। हैजा का टीका लगवाने के तुरंत बाद रोगी को कुंभ मेले में नहीं जाने दिया जाता है, तो छह दिन के बाद जा सकते हैं। नेक्स्ट है, एड्स को एड्स को नियंत्रित करने के लिए निम्नलिखित क्रियाएं कारगर हैं। कौन-कौन सी क्रियाएं की जा सकती है एड्स को नियंत्रित करने के लिए? तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा प्रतिरक्षीकरण जो दिया गया है एड्स का, अभी तक वैसा कोई भी प्रतिरक्षीकरण या कोई वैक्सीन उपलब्ध नहीं है, कोई टीका उपलब्ध नहीं है, तो यह तो नहीं होगा। मरीजों की चौकसी, बिल्कुल मरीजों का पूरा ध्यान रखना है कि कहीं वह कुछ ऐसे कदम ना उठाए जिससे कि वह अप, अपने अलावे किसी और को एड्स की बीमारी दे दे। और दूसरा है रक्ताधान के दौरान सावधानी। और तीसरा है स्वास्थ्य शिक्षा और जनता का ज्ञान। इस बारे में पूरी जानकारी होनी चाहिए रोगी को भी और उसके आसपास के लोगों को भी, तभी एड्स की बीमारी को नियंत्रित किया जा सकता है। तो यहाँ पे दो, तीन और चार सभी सही हैं। तो आंसर देखते हैं, ऑप्शन डी में है, तो आंसर हो जाएगा option D. Next question, question number होगा 411। नैना साहनी की हत्या के बाद जब यह दिल दहलाने वाली बात पता चली कि उसके शरीर को एक तंदूर में ठूंस दिया गया और निकाले जाने से पूर्व वह इतना जल गई कि वह पहचानी न गई। उसके शरीर को पहचानने के लिए कोई गवाह नहीं मिलने की सूरत में उसे निम्नलिखित परीक्षण से पहचाना गया। कौन-कौन से परीक्षण किए गए जिसके द्वारा वह पहचानी जा सकी? तो इसमें आंसर हो जाएगा, पहला तो उसकी खोपड़ी का पुनर्निर्माण किया गया था और दूसरा डीएनए फिंगरप्रिंटिंग के द्वारा उसकी कंकाल को पहचाना गया, उसकी बॉडी को पहचान, उसके बॉडी की पहचान की गई। तो आंसर हो जाएगा एक और तीन सही है। अल्ट्रासाउंड और सब परीक्षा नहीं होगा, ऑटोप्सी ये नहीं होगा, कैट स्कैनिंग भी नहीं होगा। जब शरीर इतन, बॉडी का इतना ज़्यादा नुकसान हो जाए कि बॉडी को पहचानना मुश्किल हो, तब डीएनए फिंगरप्रिंटिंग काम में आता है और इसमें बहुत मदद करता है। तो आंसर हो जाएगा एक और तीन, यानी कि बी। नेक्स्ट है, नीचे दिए गए हर प्रश्न में दो सूचियां दी गई हैं, सूची एक और सूची दो का मिलान करें और उनके नीचे दिए गए संकेतों द्वारा सही उत्तर का चयन करें।
तो यहाँ पे कह रहा है निम्न में से किस में पिछले 12 माह में पोलियो संक्रमित देश में इस बीमारी के एक भी मामले नहीं दर्ज किए गए हैं? विश्व स्वास्थ्य संगठन ने इसे एक महान उपलब्धि बताया है। तो इसमें आंसर हो जाएगा 412 का आंसर हो जाएगा बी, भारत। भारत में किसी भी तरह का पोलियो संक्रमित रोगी नहीं मिला है, जिसे विश्व स्वास्थ्य संगठन ने एक महान उपलब्धि बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि ध्यान न दिया जाए तो फेफड़ों का अस्थमा किस प्रकार की परेशानी पैदा कर सकता है? तो आंसर हो जाएगा फेफड़ों को का सदैव के लिए खराब हो जाना। अगर ध्यान न दिया जाए तो अस्थमा, जिसे दमा कहते हैं, तो दमा की बीमारी फेफड़ों को अंततः हमेशा हमेशा के लिए खराब कर दे सकती है। चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 414 है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। मीजल्स नामक बीमारी संक्रमित व्यक्ति की सांस से निकलने वाले पैरामाइजोवायरस के संक्रमण से होती है, यह गलत है, ठीक है। नेक्स्ट होगा, घरेलू मक्खी भोजन एवं जल के संक्रमित होने पर पोलियो का विषाणु शरीर में प्रवेश कर जाता है तथा इससे पोलियोमाइलाइटिस नामक बीमारी हो जाती है। सही है, घरेलू मक्खी भी पोलियो फैलाती है। नेक्स्ट है, ब्लू ब्यूबोनिक प्लेग येरिसिनिया पेस्टिस से होती है, जिसके वाहक घरेलू चूहे होते हैं। बिल्कुल सही, ब्यूबोनिक प्लेग एक भयंकर बीमारी है जिसके वाहक चूहे होते हैं, घरेलू चूहे। तो यहाँ पे दो और तीन सही है, तो देखते हैं ऑप्शन किस ऑप्शन में दो और तीन है। तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे बी, दो और तीन। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी बीमारी सीसी मक्खी के काटने से होती है? सीसी मक्खी के काटने से स्लीपिंग सिकनेस नामक बीमारी होती है। तो आंसर हो जाएगा ए, स्लीपिंग सिकनेस। एक प्रकार की यह मक्खी है जिसका नाम है सीसी मक्खी। नेक्स्ट है, आ, सूची दी गई है, इसको मिलान करना है। तो एक तरफ है नेशनल पार्क और दूसरी तरफ राज्य, इनको मैच करना है। तो गिर वन जो है, गिर वन को मैच करना है। गिर वन गुजरात में है। काजीरंगा नेशनल पार्क यह असम में है और कान्हा नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में हो जाएगा और बांदीपुर नेशनल पार्क कर्नाटका में। तो इस तरह से आंसर हो जाएगा ए का एक, बी का पाँच, सी का चार और डी का डी का डी का दो। तो इस तरह से आंसर हो जाएगा डी एक पाँच चार दो।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 417 भी मिलान करने वाला है। एक तरफ है प्रदूषक और दूसरी तरफ है उस प्रदूषक में ज़्यादा देर तक रहने से स्वास्थ्य पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इसको हमें बताना है। तो इसमें कार्बन मोनोक्साइड भरे वातावरण में ज़्यादा देर तक रहने से सिर दर्द होता है, चक्कर आते हैं और शारीरिक कार्य क्षमता घट जाती है। इसके अलावा सल्फर डाइऑक्साइड में के वातावरण में, सल्फर डाइऑक्साइड भरे वातावरण में ज़्यादा देर तक रहने से दमा का पेशेंट अगर है तो उस व्यक्ति का दमा और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। श्वास नाल शोथ होता है, अर्थात सांस लेने में बहुत परेशानी होती है। नेक्स्ट है hydrogen oxide, hydrogen sorry nitrogen oxide. तो नाइट्रोजन ऑक्साइड से भरे वातावरण में ज़्यादा देर तक रहने से फेफड़ों में उत्तेजना होने लगती है और प्रकाश रासायनिक ऑक्सीकारक से भरे वातावरण में ज़्यादा देर तक रहने से श्वास उत्तेजना और नेत्र उत्तेजना इत्यादि की परेशानी होती है। तो देखते हैं आंसर कौन से होंगे। तो क्वेश्चन नंबर 417 इसका आंसर हो जाएगा दो तीन एक चार, अर्थात एक का था दो, बी का तीन और सी का एक और डी का चार, आंसर हो जाएगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर two eighteen, sorry four eighteen, मानव में पर्निशियस एनीमिया किसकी कमी के कारण होता है? आंसर हो जाएगा मानव में पर्निशियस एनीमिया अर्थात विटामिन बी ट्वेल्व साइनोकोबालामिन, जिसे हिंदी में बोल उसका पूरा नाम बोलते हैं, वैज्ञानिक नाम है साइनोकोबालामिन, विटामिन बी ट्वेल्व का। तो विटामिन बी ट्वेल्व की कमी अगर होती है तो एनीमिया बीमारी होती है, सबको पता है। लेकिन यह एनीमिया का कौन सा प्रकार होता है? तो यह एनीमिया होती है पर्निशियस एनीमिया, पर्निशियस एनीमिया। तो यह पर्निशियस एनीमिया किसकी कमी के कारण होता है? विटामिन बी बारह की कमी से। नेक्स्ट है, खाने में पर्याप्त मात्रा में मछली का तेल युक्त भोजन, ओट एवं मीठा लेने तथा पर्याप्त सूर्य प्रकाश लेने से कौन सी हीनता जन्य बीमारी नहीं होती है? तो कौन सी हीनता जन्य बीमारी नहीं होती है? एक तो ऑस्टियोमलेशिया नहीं होगी, यह हड्डियों की बीमारी है। तो यह मछली का जो तेल होता है, खास करके कॉड लिवर ऑयल और भी ज़्यादा ये विटामिन डी से भरपूर होता है। तो जिनको भी हड्डियों की जो प्रॉब्लम होती है तो ये सब चीज़ें विटामिन डी से युक्त पदार्थ खाने में अगर दिया जाए तो काफ़ी सुधार भी होता है। और बचपन से ही यदि इन सब चीज़ों को लिया जाए तो व्यक्ति का हड्डियों का विकास अच्छी तरह से होता है और मजबूती भी रहती है। तो मछली का तेल युक्त भोजन, ओट और मीठा इत्यादि और पर्याप्त सूर्य प्रकाश, ये सब विटामिन डी के बहुत ही रिच सोर्सेज हैं। तो इन सबको लेने से कौन सी हीनताजन्य बीमारी नहीं होगी? एक तो ऑस्टोमेलेशिया नहीं होगी जो कि हड्डियों से ही संबंधित बीमारी है। ऑस्टियोपोरोसिस नहीं होगी जिसमें कि हड्डियों में बहुत तेज दर्द होता है और जल्दी होने वाले हड्डियों के फ्रैक्चर भी नहीं होंगे। और इसके अलावा रिकेट्स जो कि बचपन में आमतौर पे धनुषाकार हो जाती है, बच्चों के पैर इत्यादि धनुषाकार, शरीर धनुषाकार हो जाता है, तो यह सब लक्षण नहीं दिखते हैं। अर्थात एक दो तीन सही है, यानी कि बी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी बीमारी जीवाणु से होती है? तो जीवाणु से होने वाली बीमारी जो है वह है वह है मेनिंगोकॉकल मेनिंजाइटिस। मेनिंगोकॉकल मेनिंजाइटिस यह एक तरह का बुखार है, तो यह जीवाणु से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर आगे के क्वेश्चंस के लिए कह रहा है 421 से 424 में दो कथन है, एक कथन ए और दूसरा कारण आर. नीचे दिए गए कूट संकेतों में से इन प्रश्नों का सही उत्तर चुनिए। तो आते हैं क्वेश्चन नंबर 421 पे। कथन ए कह रहा है दो चार डी टू फोर डी का प्रयोग खरपतवार नाशी की तरह गेहूं के खेत में तो होता है, मगर सरसों के खेत में नहीं। क्यों? एक ही खरपत एक ही खरपतवार खरपतवार नाशी का प्रयोग एक तरह के पौधे के लिए हो रहा है, दूसरे तरह के पौधे के लिए नहीं। क्यों? तो इसका कारण क्या है? तो कारण यहाँ पे आर बता रहा है कि यह चौड़ी पत्तीदार खरपतवार खरपतवारों को वर्णात्मक रूप से मारता है और अगर इसे सरसों के खेत में छिड़क दिया जाए तो यह सरसों के पौधों को भी मार डालेगा। तो यह चौड़े पौधों वाले चौड़े पत्तों वाले पौधों के लिए यह सही नहीं होता है। तो यहाँ पे ए की सही व्याख्या कर रहा है आर, तो आंसर इसका देंगे ए, यानी कि ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कथन ए कह रहा है स्वास्थ्य को एक मौलिक मानव अधिकार घोषित कर दिया गया है। सही है, स्वास्थ्य को एक मौलिक मानव अधिकार घोषित किया जा चुका है और इसमें इसका कारण आर यह बता रहा है कि सरकार की जिम्मेवारी है कि वह सभी लोगों को एक जैसी स्वास्थ्य सुरक्षा प्रदान करे। यह भी कथन सही है, सरकार की जिम्मेवारी है, बट इसकी एक ही व्याख्या आर नहीं कर रहा है, हालांकि सही आर भी है, तो आंसर हो जाएगा इसमें बी, क्योंकि ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 423, यूरोप में मैड काउ संकट का पता चलने के बाद भारत में सोया मिल्क चूर्ण के निर्यात को बढ़ावा मिल सकता है। आ, सही है यह। और नेक्स्ट है, जब से ब्रिटेन में मैड काउ रोग का बखेड़ा बढ़ खड़ा हुआ है, विश्व भर में यह मांग बढ़ी है कि पशु आहार की बजाय जंतु सॉरी वनस्पति प्रोटीन का प्रयोग हो। तो वनस्पति प्रोटीन का प्रयोग हो, आ, तो यह भी सही है। आ, तो इसमें इसका ए का व्याख्या कर रहा है आर, तो इसमें आंसर हम ए देंगे, यानी कि ए और आर दोनों सही है और कथन ए की व्याख्या आर करता है। नेक्स्ट है, मानव विकास के दौरान इससे संबंधित जातियों की प्रवृत्ति थी कि वे सीधे सीधे, वे धीरे धीरे सीधे चलना शुरू करें। जब मानव ने विकास करना प्रारंभ किया तो मानव से संबंधित जो भी पहले की जातियां या प्रजातियां थी, उन्होंने यह चीज़ नोटिस किया या फिर यह चीज़ उनके दिमाग में आई कि भले वह शुरुआत में तो तेज़ी से नहीं चल पाते रहे होंगे, तो भले ही वह धीरे धीरे ही चले, लेकिन सीधा होकर के चलना शुरू करें ताकि वो खड़े हो, हो सके। तो इससे उन्हें क्या फ़ायदा हुआ? तो इससे ये हुआ कि इस प्रकार से ये सही है, ये सही है, और सीधा रहने से उन्हें आहार ढूंढने और शत्रु देखने में आसानी होती थी और साथ ही अपनी रक्षा के लिए हाथ खाली रहते थे। ठीक है, तो यह भी सही है, अर्थात ए और आर दोनों ही सही है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा ए, अर्थात ए और आर दोनों सही है और आर ए की सही व्याख्या करता है। यहाँ पे आंसर दे देंगे ए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर है 425। यहाँ पे है रक्त, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। रक्त ग्लूकोज का स्तर सामान्यतया 70 M G by D L से 110 एम जी बाई डी एल के बीच होता है। सही है, यह कथन सही होगा। तो और दूसरा है रक्त ग्लूकोज का स्तर 70 एम जी डी एल से कम होने पर हाइपर ग्लाइसेमिया हो जाता है। नहीं हो, नहीं हाइपर नहीं होगा, आ, कम होने पर हाइपर नहीं होता है। जब रक्त ग्लूकोज का स्तर 180 एम जी डी एल होता है तो हाइपोग्लाइसेमिया हो जाता है। यह भी गलत होगा क्योंकि दोनों ही कथन एक दूसरे के अपोजिट लिख दिए गए हैं। नेक्स्ट है इंसुलिन के प्रत्युत्तर में प्रत्युत्तर में ऊतक कोशिकाएं, यकृत कोशिकाएं एवं वसा ऊतक रक्त से ग्लूकोज लेते हैं। यह सामान्यतः उच्च रक्त ग्लूकोज स्तर को कम करता है। यह सही है, अर्थात एक और चार सही है। एक और चार तो आंसर हो जाएगा, देखते हैं किस ऑप्शन में है एक और चार, तो एक और चार है हमारा ऑप्शन नंबर बी में आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन से प्रतिजैविक एक ही जीवाणु स्ट्रेप्टोमाइसिस की जातियों से प्राप्त होते हैं? तो स्ट्रेप्टोमाइसिस की जातियों से प्राप्त होने वाले जीवाणु है एक, पहला तो ऑरियोमाइसिन हो जाएगा, ठीक है, और दूसरा है नियोमाइसिन और उसके अलावा है स्ट्रेप्टोमाइसिन, पॉलीमिक्सिन नहीं होगा। तो अर्थात आंसर हो जाएगा एक, दो और चार, यानी कि डी। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा या से सही रूप में फल नहीं है? सही रूप में फल नहीं है, तो इसमें आ, सही रूप से फल जो नहीं है वे हैं सेब नहीं है सही रूप में फल, चिलगोजा नहीं है और अनानास नहीं है। ठीक है, एक, दो और चार यानी कि डी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 428।
स्नान घर में किसी औरत के गिर जाने के कारण फीमर का फीमेल का सिर हड्डी से अलग हो गया। एक्सरे रिपोर्ट से पता चला कि वह निम्नलिखित में फिट नहीं हुआ। किसमें फिट नहीं होगा अगर सिर हड्डी से अलग हो जाएगा तो? तो श्रोणी के श्रोणी उलूखल के एसिटाबुलम में फिट नहीं हुआ। नेक्स्ट है, कोकुन के अंदर रहकर रेशम के बारीक रेशम बनाने वाला बोम्बिक्स मोरी निम्नलिखित है। यह बोम्बिक्स मोरी जो होता है वह पतंगा अर्थात मॉथ होता है। नेक्स्ट है, डिफाइब्रिनेटेड प्लाज्मा निम्नलिखित है। डिफाइब्रिनेटेड प्लाज्मा जो होता है वह एक सीरम होता है। नेक्स्ट है, भूरी वायु वाले शहरों में विद्युत संयंत्र अर्थात पावर प्लांटों और वाहनों से निकलने वाले हाइड्रोजन और नाइट्रोजन ऑक्साइड सूर्य प्रकाश में अभिक्रिया करके एक या अनेक द्वितीयक प्रदूषक बनाते हैं। जैसे कौन-कौन से प्रदूषक बनाते हैं? आंसर हो जाएगा एक तो फॉर्मेल्डिहाइड, ठीक है, पेरोक्सिकाइल नाइट्रेट, ओजोन, अर्थात ये सभी बनाते हैं। आंसर हो जाएगा डी, ये सभी। नेक्स्ट है, निम्न में से किस स्तनधारी में दांत नहीं पाए जाते? तो पेंगोलिन जो होता है ना, उसको दांत नहीं होता है। आंसर हो जाएगा पेंगोलिन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 433, जीव क्या खाता है, उसे कौन खाता है, वह कहाँ रहता है और किस प्रकार निर्जीव और जीवीय कारकों से पारस्परिक क्रिया करता है, यह सब वर्णन जीव के निम्नलिखित से संबंधित है। यह सब वर्णन किससे संबंधित है? तो यह सब संबंधित है पारिस्थितिक निकेत से। आंसर हो जाएगा डी, पारिस्थितिक निकेत। Next question, question number 434 है, जिन पित्त अम्लों में वसा घुलनशील पदार्थों को जल, जल घुलनशील पदार्थों में बदल देने का जलानुवर्ती अर्थात हाइड्रोट्रोपिक गुण है, उन्हें कहते हैं। वैसे पित्त अम्ल जो कि वसा घुलनशील पदार्थों को जल घुलनशील अर्थात फैट सॉल्यूबल चीजों को वाटर सॉल्यूबल बदल में बदल देता है और इस तरह का गुण जिन पित्त अम्लों में है उन्हें क्या कहते हैं, यह पूछा जा रहा है। तो आंसर हो जाएगा एक तो स्टेरॉइड्स में ऐसा गुण होता है और दूसरा टॉरोकॉलिक और ग्लाइकोकॉलिक अम्लों के सोडियम लवण में। तो आंसर हो जाएगा 2 और 4 अर्थात सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 435। 435 में पूछ रहा है, वर्ष 2003 में एमआरआई तकनीक का आविष्कार करने के कारण किसे नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया? ठीक है, नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था पॉल ल्यू पॉल ल्यूटरबर तथा पीटर मैंसफील्ड को, जिन्होंने 2003 में एमआरआई तकनीक का आविष्कार किया था और इसके कारण इन्हें नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था। नेक्स्ट है, आंखों और गले में जलन निम्नलिखित उद्भासन से होता है। आंखों और गले में जलन जो होती है वह प्रकाश रासायनिक रासायनिक धूम कोहरा से होता है। नेक्स्ट है, डीडीटी एक ऑर्गेनोक्लोरीन यौगिक जो पहले मलेरिया फैलाने वाले मच्छरों को नियंत्रित करने में इस्तेमाल होता था और बाद में अन्य कीटों को, तो इस पे अब प्रतिबंध लगा दिया गया है क्योंकि, अर्थात यह पूछ रहा है कि डीडीटी पर अब क्यों प्रतिबंध लगा दिया गया है। आंसर है, यह वा, वातावरण में बना रहता है और जैव संचयन होता रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर थर्टी एट, निम्न में से किस नाइट्रोजन युक्त उत्सर्जी पदार्थ का उत्सर्जन ठोस रूप में होता है? तो नाइट्रोजन युक्त उत्सर्जी पदार्थ इन इन सारे ऑप्शंस में यूरिया, अमोनिया, यूरिक अम्ल और क्रिएटिनिन में जो मोस्ट अप्रोप्रिएट ऑप्शन है वह है यूरिया। तो यूरिया जो है यह एक नाइट्रोजनस उत्सर्जी पदार्थ है और इसका उत्सर्जन ठोस रूप में ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 439। 439 में कह रहा है पक्षियों के शरीर का तापमान लगभग निम्नलिखित परिसर में होता है। तो पक्षियों के शरीर का तापमान किस रेंज में होता है? आंसर हो जाएगा 40 से 42 डिग्री सी। नेक्स्ट है, हमारे शरीर के भार का अधिकतर हिस्सा निम्नलिखित से बना होता है। हमारे शरीर का आ, के भार का अधिकतर हिस्सा पानी से बना होता है। तो ये थे आज के क्वेश्चंस।
तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी इस पर अपने राय ज़रूर बताइएगा, साथ ही अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर भी ज़रूर कीजिएगा और अपने सब्सक्रिप्शन से मुझे मोटिवेट कीजिएगा। Thank you.